So, Hello Dear Friends, आज हम बात करेंगे अलकासोल सीरप के बारे में फ्रेंट्स, इसके पूरे डिटेल के बारे में रिव्यू करेंगे फ्रेंट्स, तो थोड़ी देर वीडियो पर रुख जाएए अलकासोल सीरप ये एक सुगर फिरी और नॉन एल्कॉलिक सीरप है जो यूरिन इंफेक्शन और किड्नी इस्टोन के ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जाता है इस सीरप में सिट्रिक एसिड, पोटेशियम सिट्रेट और मेगनीशियम सिट्रेट जैसे एक्टिव इंग्रीडियन्ट होते हैं ये ingredient urine acidity को कम करते हैं और kidney stone को dissolve करने में मदद करते हैं अगर आप alkasol syrup का use कर रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर दुआरा दी गई direction के according ही इसे लेना चाहिए नॉर्मली फ्रेंट्स ये syrup खाने के बाद पानी के साथ लेना होता है और अगर आपको कोई भी side effect or discomfort महसूस हो रहा है तो तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें फ्रेंट्स इसके कुछ possible side effect हैं जो आमतोर पर महसूस होते हैं डाइरिया, stomach cramp, nausea और vomiting सामिल हो सकते हैं लेक करना चाहिए और अगर आपको kidney problem या high blood pressure जैसी problem है तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करना चाहिए तो ये था अलकसोल सीरप के बारे में कुछ important point मुझे उमीद है आपको ये वीडियो helpful लगा हो अगर आपको इस topic पर कोई भी सवाल है तो आप मुझे comment section में Kumisya दे मिल owners бал нашем दो आपको एंड्म से कुंवा कैँ आपको इसे TYP में टाहिआ आपको प्रचें का साफ़ती क्या है तो हम हम सकते हैं मैं क्याहिए तो ोईन्य जाप गर कहुड़ की क्श21 clean 21